इना सोचे समझे क्यों ही चीज अगर अपसेशन बन जाए तो इसके बहुत बुरे कंसिक्वेंसे हमें भूगतने पड़ सकते है हेलो फ्रेंड्स आज के हमारी मुवी स्विम फैन चो 2002 की एक साइकोलोजिकल थ्रिलर मुवी है इसी थीम पर बेस्ट है टाउन में नहीं आई हुई लड़की एक लड़के से अफसेस्ट है अब यह अफसेशन किस हद तक जाएगा वीडियो स्टार्ट करने से बहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना जातो अगर आपको वीडियो चलागता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा बिना किसी देरी के इस एकस्प्लेशन को स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारा में क्यारेक्ट है जिसका नामे बेन या अपनी गर्डफरेंड एमी के साथ मेक आउट कर रहा था इसके बाद उसे स्विम करता हूँ हम देख सकते है वो अपनी मदर के साथ अकेल है रहता है नेकसिन में हम देखते है अपने स्कूल में स्विमिंग की टीचर के पास हो है उसके टीचर ने उसे पताया तुम्हारा गेम एसेस करने के लिए कुछ लोग आ रहे है एक्चुल में बेन को स्टैन्फर्ड में एडमिशन चाहिए अगर उसने सही से स्विम करकर बहुत अच्छा परफॉर्मंस दिया तो उसका एडमिशन हो जाएगा ये लोग लेट आने वाले थे पर अब जल्दी आने वाले है उसके कोचों से समझाते है तुम्हारे पास एक वीक है इस वीक में तुम्हें सिर्फ स्विम करना है हमेशा स्विमिंग के बारे में ही सोचो जिससे तुम जीत सकते हो बेन के लिए एक बहुत बड़ा चांस था इसके बाद बेन अपने फ्रेंड्स के साथ हेंग आउट करता हो हम देख सकते है बेन का एक फ्रेंड है जिसका नामे जॉश जॉश और बेन इन दोनों में कम्पिटिशन है स्कूल के हॉलवे में एक लड़के से तक रहा है जिसका नामे क्रिस्टोफर इन सब को क्रिस्टोफर बहुत ही अजीब लगता है जॉश उसका मजाग ले रहा था पर बेन उसे रोक लेता है बेन अब स्टैंफर्ड में जाएगा और उसके गल्फरेंड कही और उनियुनियुर्सिटी में जाने वाली है इन दोनों में 3000 माइल्स का डिस्टंस है एमी को इन दोनों की रिलेशन्शिप को लेकर ज़रा बुरा लग रहा था वो बेन से कहती है तुमारी युनियुर्सिटी के पास ही में अपलाए कर सकती हो यानि के दोनों एक ही सिटी में रहेंगे बेन को भी ये बात अच्छी लगी उसने आज एमी के लिए एक ब्यूटिफुल सा गिफ लाय था ये देखकर उसे बहुत अच्छा लगता है इसके बाद हम हमारी और एक मेंन कैरेक्टर इसका नावे मैडिसन इस स्कूल के लॉकर के बास देख सकते है ये अपना लॉकर खोल नहीं पा रही थे ये बेन ने देखा उसके हेल्फ करने के लिए पहुच गया बेन ने नोटिस किया था मैडिसन स्कूल में नहीं है मैडिसन को इंब्यारस लगा कि स्कूल में नहीं लगती है बेन मैडिसन से उसके हैर क्लिप मांगता है इसी से उसने उसका लॉकर खोल दिया बेन के पास एक जैकेट है जिस पर उसकी इनिशिल्स नहीं थे मैडिसन इसके बारे में उससे पूछती है तो बेन कहता है कि वो एक स्विमिंग टीम में है मैडिसन ने पूछा या तुम अच्छे स्विम कर दो बेन कहता है कि मैं ठीक ठाक हूँ ये सिन यही कतम होता है, नेक सिन में हम देखते है कि बेन एक होस्पिटल में पार्ट टाइम जॉब करता है वहाँ के सारे पेशन्स के साथ उसकी बहुत अच्छी बनती है वहाँ के एक ओल्ड पेशन्स उसे मजाग में कहते है, मेरे लिए गल्फरेंड ला तो बेन कहता है, आपके एज ग्रूप में गल्फरेंड लाना बहुत मुश्किल है इसके बाद नेक सिन में स्विंग पूल के पास बेन और जॉज बात कर रहे थे जॉज कहता है, हमारे स्कूल में एक नहीं लड़क्याई है ये मेडिसन के बारे में बात कर रहा था, उसे वह बहुत अच्छी लगी उसने कहा, क्रिस्टोफर की कजन है क्रिस्टोफर वही लड़का है, जिससे जॉज बुली करता है उसे वज़े से उसे लगता है, मेडिसन के साथ उसका कोई भी चांस नहीं है गर जाते वक गाड़ी चलाते हुए, बेन जारा डिस्ट्रैक्टेड था अचानक से उसके सामने मेडिसन आ गए, वो जल्दी से ब्रेक मार कर उसे बचा लेता है मेडिसन के बुक्स वगिरा सारे नीचे गिर गए थे, ये सब उठाने में हेल्प करता है बेन को बहुत बुरा लग रहा था, वो मेडिसन को कहता है, चलो मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ जाते वक मेडिसन बेन से कहती है, तुम बहुत ही काम के आदमी हो बेन जब घर पर आया, तो नोटिस करता है, मेडिसन अपनी नोटबुक उसके गाड़ी में भूल चुकी थी बेन ने अपने आपको रेजिस्ट किया, पर फिर भी ये बुक को देखी लेता है इसमें मेडिसन की म्यूजिक नोट्स थे, मेडिसन चेलो बजा दिया, तो इसमें उसके धुन थे बेन ने नोटिस किया, यहाँ पर बीसी ये इनिशेल बने हुए है, बेन का पुरा नाम बेन क्रोनिन है, तो ये उसके इनिशेल्स थे अगली दिन बेन ने मैडिसन को कॉल किया तो मैडिसन कहती है नोटबूल लेकर मेरे घर आ जाओ मैडिसन के घर आने पर क्रिस्टफर ने दरवाजा खोला बेन उसे कहता है कि मुझे मैडिसन की नोटबूक वापस करनी है क्रिस्टोफर ने का तुम मुझे दे दो, मैं उसे दे दूँगा ये सब मैडिसन उपर से देख रही थी वो क्रिस्टोफर पर चिलाती है और नीचे आ जाती है वो हमेशा क्रिस्टोफर से बहुत ही इरिटेड होती है उसने बेन से इसके लिए sorry कहा वो कहती है कि आज मैंने लंच नहीं किया शायद इसी वज़े से मैं गुस्सा हूँ बेन और मैडिसन ये दोनों फेरे कैफे में आये मैडिसन बेन से बुशती है क्या तुम हमेशा पीन से लौकर खुलते हो बेन कहता है कि ऐसा नहीं है कुछ सालों पहले वो ट्रवल में आ गया था वो ड्रक्स करता था बहुत सारी illegal चीज़े उसने की ड्रक्स के लिए उसे पैसे भी चुराने पड़े थे बाद में इससा पुलिस को पता चला वो इससे जेल में डाल दिया गया बेन कहता है यह सब मेरे लाइफ में होना यह अच्छे के लिए हुआ उसके जेल में स्विंग पूल था जहांकि क्लिनिंग का काम बेन के पास था फिर क्या था वो स्विंग करने लग गया और इसी वज़े से आज वो एक टॉप प्लेयर है बेन जब स्विंग करता था तो सारी प्रॉलम्स उसकी मीड जाती थी मैडिसन कहती कि मैं समझ सकती हूँ जब मैं चेलो पजाती हूँ तो मुझे ऐसा ही लगता है वो वर्ल की सब चीजों से एसकेप जाती है बेन पूशता है कि तुम अब यहाँ हो क्या इससे भी एसकेप जाती हो मैडिसन ने कहा कि अभी नहीं अब मैं तुमारे साथ हूँ तो उसे कही भी नहीं जाना वो उसे फ्लर्ट कर रहे थी तो बेन कहता है मेरी गल्फेंड है मैडिसन के साथ कोई भी रिलेशनशिप नहीं रख सकता मैडिसन कहती है तुम मुझे बहुत पसंद आये थे पर क्या करे तुम सिंगल नहीं हो वेसे भी मेरा नुई यॉक में एक बॉइफ्रेंड है हम एक दूसरे से दूर है तो हमें डेटिंग करना अलाउड है बेन कहता है मेरा फ्रेंड जॉष तुम्हें बहुत इंट्रेस्टेड है मैडिसन ने कहा पर मैं उसमें इंट्रेस्टेड नहीं बेन कहता है कि चलो तुम्हें घर छोड़ देता हो मैडिसन कहती है कि मैं घर जाने के लिए रेडी नहीं हूँ बेन को स्विमिंग करनी थी तो यही देखने के लिए मैडिसन उसके साथ आई उसे स्विम करता हुआ देखकर वो भी स्विमिंग बूल में आ जाती है वो कहती है मुझे स्विमिंग करना नहीं आता प्लीज मुझे सिखाओ Madison उसके साथ निूड थी तो उसे देखकर Ben excited हो गया था Madison उसे किस कर लेती है ये दोनों फिर यही intimate होने लग जाते है Madison बेन से कहती है कहो कि तुम उससे प्यार करते हो Ben को बहुत अजीब लगा तो कहती है सिर्फ तुम्हें कहना है इसका कोई भी meaning नहीं है Ben भी ये कहे देता है Ben ने Madison को घर पर जोड़ दिया Madison कहती है इसके बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए वो एक joke नहीं बनना चाहती है उसने पूछा क्या हम अभी भी friends रह सकते है Ben हा कहता है सुबा Ben को उसकी girlfriend का call आया उससे पुछती है कल तुम उससे मिलने आने आने वाले थे आये क्यों नहीं Ben कहता है कि कल मुझे homework था तो उसके friend के साथ ही था जिस friend का उसने नाम बताया उससे की mother injured थी तो उसके बारे में Amy उससे पुछती है Ben को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था पर फिर भी Amy को जादा को शक नहीं गया Amy ने Ben को उसका locker चेक करने के लिए कहा उसके locker के उपर एक छोटा सा fool था Amy का later उससे इसमें मिला इसमें लिखा है तुम मेरे life में हो तो मुझे बहुत ही proud महसूस होता है इसी बारे में वो सोच रहा था रात में इन सब फ्रेंड्स की पार्टी है इस पार्टी में जॉश बेन से कहता है आज में तुम्हारे आगे था जॉश की फ्रेंड्स ने कहा कि आज बेन का concentration नहीं था वरना हो मेशा तुमें हरा देता है बेन यहाँ से निकल कर जब एमी से मिला तो एमी कहती कि मेरे फ्रेंड्स से मिलो मैडिसन ये दोनों एक दूसरे से इंट्रड्यूस होते है जैसे वो फर्स टाइम मिले हो बेन को ज़रा अंगमवडेवल लगा तो वाश रूम चला जाता है बेन की गाड़ी रस्ते में पाक की हुई थी तो एमी जाकर इस गाड़ी को सही से पाक करने वाली थी बेन की बीचे बीचे मैडिसन आई मैडिसन कहती है तुम्हारी गल्फरेंड बहुत अच्छी है बेन ने कहा मेरे इनर्वेर तुम्हारे गाड़ी में है प्लीज मुझे लाग करतो बेन रियलाइस करता है गाड़ी देखने के लिए एमी गई हुई है चल्दी से वहाँ से बागा और एमी गाड़ी खोल सके इसे पहले उसने उससे चावी ले ली बेन जब इमेल देख रहा था तो मैडिसन के उससे मेल आये थे वो रिप्लाय नहीं करता तो मैडिसन उससे कंटिनूसली इमेल करती है बेन कहता है कि मैं स्टडी कर रहा हूँ बाद में हम बात करेंगे स्कूल में भी बेन मैडिसन को इगनौर कर रहा था ये बात मैडिसन ने नोटिस किए वो सही से स्विमिंग पर फोकस नहीं कर रहा तो उसके कोज उससे बात करते है गयते हैं एक विग में तुम्हारा फ्यूचर डिसाइड होगा इस तरीके से तुम पफाम नहीं कर सकते तुम में और तुमारी गर्फरेंड में जो भी चल रहा है इसे सही से सौट आउट करो बेन जब घर पर पहुचा बेन की मदर के लिए फूल लेकर मैडिसन वहाँ आई हुई थी बेन ने देखकर बहुत ही गुसा था उसके बास आता है और कहता है तुम्हें कुछ गलत लग रहा है मुझे तुमारे साथ कोई भी रिलेशन्शिप नहीं रखने मैडिसन कहती है तुमने कहा था कि हम फ्रेंड्स रह सकते हैं इसलिए मैं तुमारे घर पर आई थी शायद मैं तुम्हें गलत समझी थी वो उस पर गुसा हो गई नेक्स डे बेन जब लाबरेरी में स्टड़ी कर रहा था तो उसे मैडिसन के बहुत सारी इमेल्स आए इसमें मैडिसन ने उसके नूड्स भीजे थे यही बेन से बात करने के लिए उसकी गल्ड्रेंड एमी आ जाती है जल्दी से बेन इसे बन कर देता है एमी आज उसे मिलना चाती थे बेन ने उसे मना कर दिया वो गिल्टी मेज़ोस करता है इसलिए उसे इग्नोर कर रहा था एमी डिसपॉइंटेड होकर वहाँ से चली गई स्विमिंग करते वक्त बेन ने देखा मैडिसन और जॉश अभी एक साथ है बेन एमी को इग्नोर कर रहा था तो उसे मिलनी के लिए आई कहती है यह तुम्हारे साथ रहने वाली हो अगर इसे तुम्हें टेंशन आता है तो यह भी फाइन है कोई भी प्रॉलम नहीं बेन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं वो उसके साथ ही रहना चाता है आजकल सिर्फ जरा टेंशन में था नेकसिन में लॉकरूम में मैडिसन बेन से मिलने के लिए आई वो उससे कहती है मैंने ऐसा क्या गलत किया प्लीज मुझे बता दो जॉश मेरे लिए कोई भी मायने नहीं रखता वो सिर्फ उसे चाती है बेन कहता है कि मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकता मेडिसन कहता है अपनी गर्फरेंड के साथ ब्रेक अप कर लो बेन कहता है मैं तुम्हें छोड़ना चाहता हू या तुम्हें समझ में नहीं आता मेडिसन कहती है पर तुमने मुझे आई लव यू कहा था बेन और भी गुसा हो गया वो गयता है तुमने मुझे कहा था आई लव यू कहने के लिए इसका कोई भी मिनिंग नहीं था मैडिसन को यहाँ अपना कंट्रोल लूज करते हूँ हम देख सकते हैं बेन जब अपने काम पर था तो सब को मैडिसन दे रहा था एक पेशन को इसका रियाक्शन आ गया हस्पिटल स्टाफ को पता चला बेन ने सब को गलत गुलिया दिये बेन ने रियलाइस किया अपना कार्ट छोड़ कर वो थोड़ी देर के लिए कही चला गया था उसे लगता है मैडिसन ने उसका कार्ट चेंज कर दिया इस पर बेन बहुत गुस्सा हो गया था उसके पास आकर उसका गला दबा कर उसे धंगी देता है कहता है मेरे आसपास भी मत दिखना हॉल में अगर में दिखू तो अलग रास्ते से चली जाना तुमने आज जो किया इससे लोग मर सकते थे Ben फिर Amy से मिलने के लिए गया जो भी हुआ यह सब उसे बता देने वाला था Amy को आज लेट रात तक काम करना पड़ेगा तो कहती है कलम स्कूल में बात करते है अगली दिन जब Ben स्कूल में पहुचा तो सब को पता चल चुका था कि Madison और उसमें अफेर है वो Amy के पास आया तो Amy उसे स्लैब कर देती है उसे सौरी कहता है Amy ने पूछा तुमने किया क्यों Ben के पास कोई भी आंसर नहीं था Ben के आप स्विमिंग के कॉम्पेटिशन होने वाली थे इसलिए उनकी यूरीन में गिरा चेक की गई कॉम्पेटिशन का दीन आया Ben को सपोर्ट करने के लिए आज यहाँ कोई भी नहीं था सिर्फ Madison थे अचानक से Ben के कोच को कुछ पता चला Ben से आगर कहते है तुम डिस्कौलिफाइड हो तुमारी यूरीन से में पता चला तुम स्टूराइड्स लेते थे तो यहाँ पर अलाओड नहीं Ben कहता है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया वो बहुत ही डिस्टरब हो चुका था उसने Madison और Josh को एक साथ देखा था तो उसे लगा इन दोनोंने मिलकर उसे फसाया है वो Josh को confront करता है पर Josh उसे उठा कर पानी में डाल देता है Ben जब घर पर आया तो उसकी मदर उसे बहुत ही disappointed थी लास्ट टाइम बे वो ड्रग्स की वज़े से जेल में गया था तो मदर को लगा इस बार भी शायद वही हो रहा है जेम्स कहता है कि मैंने कुछ भी नहीं किया एक बार अल्डेडी यह सब हो चुका है तो मदर उस पर बिलीव नहीं करती रात में Ben फिर से एमी के पास आया वो एमी से कहता है यह सब मैडिसन ने किया है एमी कहती है कि तुम यहाँ से चले जाओ इसके बाद नेक सीन में मैडिसन और जॉष यह दोनों मेक आउट कर रहे थे मैडिसन यहाँ Ben का नाम लेती है जिसे जॉष बहुत ही चिड़ गया जॉष कहता है कि जो Ben ने कहा यह सब कुछ सच था वो कभी भी स्टूराइस ने लेगा तुमने उसे फसाया है यह सब जाकर वो जॉष को बताने वाला था Ben को स्विमिंग टीम से निकाल दिया गया है लास्ट टाइम वो पूल में स्विम करता है जहाँ पर डारिकली उसे जॉष की बॉड़ी ही मिलती है मैडिसन ने उसे मार डाला था Ben ने सब रिपोर्ट किया और पुलीस का सारा शब ये Ben पर ही था Ben को मैडिसन के खिलाफ कुछ ना कुछ तो सबूच चाहिए था यही डूडने के लिए उसके रूम में वाया मैडिसन का उसे एक बॉक्स मिला इसमें Ben जिस भी केम में जीता है उस सब के निउस्पेपर कटिंग्स है उसके पास Ben और Emi की फोटो भी थी पर Emi के फोटो के उपर मैडिसन ने अपनी फोटो लगा दी थी इस बॉक्स में Ben को मैडिसन के एक्स बॉइफरेंड का फोटो भी मिला बेन को मैडिसन के रूम में क्रिस्टोफर देख लेता है वो बेन से कहता है कि जल्दी से तुम यहाँ से चले जाओ अगर मैडिसन को पता चला तो तुमें वो मार देगी बाहर आने पर क्रिस्टोफर बेन से कहता है मुझे तुमें कुछ दिखाना है क्रिस्टोफर फिर मैडिसन के एक्स बॉइफरेंड के पास बेन को लेकर आया उसका एक्स बॉइफरेंड कोमा में था शायद यह उसका हल भी मैडिसन नहीं किया हो बेन को पता चला वो भी एथलीट है शायद इसी वज़े से मैडिसन को बेन पसन आया था बेन की गाड़ी मैडिसन के घर के बाहर थे उसने गाड़ी ली और एमी से टकरा दी एमी को हस्पिटल में एडमिट किया गया बेन की मदर डॉक्टर ही है तो बेन को कॉल कर देती है वो गहती है पुलिस को लगता है तुमने एमी को मारने की कोशिश की तुम होस्पिटल में वापस मताना बेन कहता है कि एमी अब तक सेफ नहीं है मैडिसन फिर से उसे मारने की कोशिश करेगी पर बेन इस होस्पिटल में आनी सकता अब हम होस्पिटल में मैडिसन को देखते हैं वो डॉक्टर के कपड़े पहन कर एमी के रूम तक जा रही थी मैडिसन एमी को मारी देती तभी माइक पर अनॉंस्मेंट हुए इस पर मैडिसन के एक्स बॉइफरेंड का नाम लिया जा रहा था इस अनॉंस्मेंट से वो पार्किंग में पहुच आती है मैडिसन को लगा कि उसका बॉइफरेंड या है वो उसके बॉइफरेंड के कपड़े पहने हुए उसका ब्रदर क्रिस्टोफर था बेन ने जल्दी से पकड़कर उसे चाकू लगाया मैडिसन कहती है तुम्हें गट्स नहीं है बेन गहता है तुम्हारी वज़े से सब को लगता है मैंने जॉश को मारा मैडिसन गहती कि मैंने ये सब सिर्फ तुम्हारी लिए किया तुम मुझे कभी भी मार नहीं सकते है मैडिसन को बेन बहुत स्टूपेड लगता था पर बेन ने ये सब बात record कर ली इस टेव में मैडिसन का पुरा confession है इसके बाद वो पुलीस को बलाते है और सब को sort out हो जाता है मैडिसन को जब पुलीस लेकर जा रहे थे तो मैडिसन ने उनकी गन ली और उन्हें मार डाला बेन को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था वो एमी के पास आया उससे कहता है कि तुम्ही मेरी सब कुछ हो मैं लाइफ में कुछ भी करो पर फिर भी हमेशा तुम्हें ही चाता रहूंगा मुझे गलती होके प्लीज मुझे माफ कर दो वो रो रहा था तो एमी नहीं उसे माफ कर दिया बेन फिर घर आता है घर आने के बाद उसे नीचे से कुछ आवाज आई उसने देखा तो उसकी मदर बेहोश पड़ी थी मैडिसन ने पीछे से उस पर वार किया और उसे भी बेहोश कर दिया बेन को जो फोश आया तो अपनी मदर के लिए हैल मंगवाता है वो एमी को देखने के लिए गया तो गायब थी उसे मैडिसन का कॉल आया मैडिसन उसे स्विमिंग पूल बुलाती है बेन वहाँ पहुचा तो मैडिसन ने एमी को एक विलचेर से बान दिया था वो गहती है मेरी तरह तुमसे कोई भी पयार नहीं करेगा कहे कर उसने एमी को पानी में पूश कर दिया बेन जम मारता है पर एमी के हाथ पर हतकड़िया बंदी हुई थी उसे अपने पैंट्स में मैडिसन की हैर क्लिप मिली इसी से उसने एमी को छुडा लिया वो पानी से उपर आने की कोशिश का रात था पर मैडिसन उसे आने नहीं देती इस कोशिश में वो भी पानी में गिर गई उसने बेन के लेक्स पकड़ कर रखे थे तो उसके साथ मर जाना चाती थे मैडिसन उसे डुबाने की बहुत कोशिश करती है पर Ben उपर आ गया उसने Amy को बचा लिया जैसे कि मैं पता है Madison को स्विम करना नहीं आता तो पानी में डूप करी उसकी डेथ हो गए अगर इसके बाद देखते हैं कुछ टाइम गुजर चुका है Ben अव स्विमिंग टीम में नहीं रहा पर वो Amy के साथ है तो खुश है इसी मुमेंट पर इस मुवी का एंड हो जाता है Ben की कलती उसे बहुत भारी पड़ी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सबस्क्राइब कर दीजे और बेल इन्डिवेशन आइकोन दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगी और एक निमोवी के साथ तो प्लीज थैंक्यू आप अपने आपका ख्यार रखिया